नमस्ते, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है DEORIA GS ADDA Raghav Nagar में। जो छात्र चाहते हैं कम समय में सटीक तैयारी करना अपना और टू द पॉइंट परीक्षा के दृष्टिकोण से, उनका हार्दिक स्वागत है। और जो छात्र थोड़ा रिसर्च करने के चक्कर में है तो शायद उनके लिए ये लाभकारी नहीं होगा, लेकिन to the point Uttar Pradesh police सिपाही की हिंदी की तैयारी देवरिया में अगर कहीं हो रही है टू द पॉइंट साधारण सामान्य हिंदी का, तो वो है DEORIA GS ADDA। क्यों? क्योंकि ये जो आज का टॉपिक है वो क्लास सेवन का है। क्लास सेवन का ध्यान दीजिएगा, किस क्लास में? क्लास सेवन का ये टॉपिक आज पढ़ाने जा रहे हैं आप लोग को। समझ सकते हैं जब क्लास सेवन और एट का है तो कितना स्टैंडर्ड होगा और क्या क्वालिटी होगी इस टॉपिक की, यानी साधारण होगा। क्लास सेवन और क्लास एट के बच्चों का ये सिलेबस है जो टॉपिक है। तो चलिए समय गंवाए बगैर क्लास सेवन का टॉपिक हम लोग देखने जा रहे हैं आप लोग के लिए, उत्तर प्रदेश सिपाही के लिए। मैंने कहा था ना कि सिपाही में सामान्य हिंदी पूछता है, प्रैक्टिस सेट आप देख लीजिए, क्योंकि क्यों भारी लगता है आपको, आप पढ़ते नहीं हैं, देखते नहीं हैं, और कुछ लोग भोकाल मचाए हुए रहते हैं, बहुत भारी होता है हिंदी, यह पढ़ाएँगे वो पढ़ाएँगे, लेकिन हिंदी सामान्य हिंदी है जो आप स्वयं पढ़ सकते हैं। देखिए कैसे क्लास सेवन का टॉपिक और क्लास सेवन का टॉपिक आ गया। आपका टॉपिक का नाम है लिंग। हिंदी में दो प्रकार के लिंग यानी स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध हो वह स्त्रीलिंग, और जिसे पुरुष जाति का बोध हो वो पुल्लिंग होता है। या तो आप लोग जानते हैं, जानते ही होंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि समाज में जाते हैं तो स्त्री और पुरुष को नहीं पहचान पाते हैं, पहचान पाते हैं ना। जैसे साधारण शब्दों में कहा जाए तो मामा मामी आप जानते हैं, मामा पुल्लिंग है और मामी स्त्रीलिंग है। तो इस तरह से आप क्रिया के साथ प्रयोग अगर करेंगे, जैसे खाता है, खाती है, पीता है, पीती है, जाता है, जाती है, बह रही है कि बह रहा है कि चल रहा है कि चल रही है, अगर क्रिया के साथ उस शब्द को प्रयोग करेंगे तो लिंग की पहचान कर सकते हैं। वैसे भी हिंदी में लिंग सर्वाधिक विवादास्पद टॉपिक माना जाता है, कई कई नियम है। और लिंग टॉपिक में तीन वीडियो बनेंगे। कितने वीडियो? तीन वीडियो छोटे छोटे भाग में मैं बनाऊंगा। तो पहला क्लास देखते हैं लिंग यानी कि पुल्लिंग कौन, तो जिन शब्दों के अंत में अ आए या आए कहा जाता है।
कि जिन शब्दों के अंत में अकारांत आए या आकारांत आए, जैसे कि लड़का आकारांत आ गया, आम म में अ आ गया, अकारांत आ गया, तो जिन शब्दों के अंत में अ आए या आए प्रायः वह पुल्लिंग होगा। ठीक, जैसे देखेंगे आपका अ वाले जो पुल्लिंग है वह देख सकते हैं आप बोर्ड पर, यह अ वाले सब जो पुल्लिंग है कौन कौन है, जैसे प्रेम, प्रेम में क्या है, अ है, प्रेम म, म में अ है, सागर र में अ है, पर्वत में अ है, शिखर में लास्ट में र में अ है, जहाज के अंत में अ, यानी अकारांत ये शब्द है। जिन शब्दों के अंत में अ आ रहा है वह अकारांत और वह प्राय पुल्लिंग होगा। जैसे देखिए, देख लिया आप लोगों ने, लेकिन जब आवश्यक नहीं है कि सभी शब्दों के अंत में अ आए तो पुल्लिंग ही होगा। अपवाद भी है और अपवाद से प्रश्न बनते भी हैं। जैसे कि देखिए, बात हुआ, घात हुआ, लात हुआ, नाक हुआ, कलम हुआ, जीभ हुआ। कारण क्या है देखिए, ये नाक का जो आपका तत्सम होता है ना, वह होता है क्या, वह होता है नासिका। क्या <clears throat> नासिका, यानी तद्भव इसमें अकारांत हो गया और तत्सम जो है अकारांत हो गया। तो हिंदी का नियम यह जानेंगे कि आपका तद्भव अगर अकारांत हो, तद्भव क्या हो, अकारांत हो, और उसका तत्सम आकारांत हो, तो वो शब्द होगा स्त्रीलिंग। फिर आप जीभ है, जीभ का अगर देखते हैं तो जीभवा हो जाता है, क्या हो जाता है, जीभवा। और ये जीभ तो तद्भव है और जीभवा जो है तत्सम है, यानी स्पष्ट है कि ये जो शब्द का तद्भव में अकारांत होगा, तत्सम में आकारांत होगा, तो वो शब्द स्त्रीलिंग ही होगी। लेकिन तत्सम और तद्भव दोनों के अंत में अकारांत हो तो वो शब्द क्या होता है, पुल्लिंग होता है। तो इस तरह से आकारांत शब्द भी स्त्रीलिंग है। अब देखिए आकारांत जो पुल्लिंग है, आकारांत जो क्या है, पुल्लिंग है, बुढ़ापा, कपड़ा, पुराना, खोटा। <coughs> लेकिन अपवाद आकारांत जो स्त्रीलिंग है, डलिया, खटिया, डिबिया और वीरता, यानी इस तरह से कई शब्द हैं। तो अकारांत और आकारांत पुल्लिंग होंगे और इकारांत और इकारांत स्त्रीलिंग होंगे सामान्य रूप से, सभी नहीं पढ़ाया जाएगा, इसका तीन वीडियो बनेगा लिंक पर। यानी इकारांत तिथि हुआ, रीति हुआ, राशि हुआ, जाति हुआ, यह क्या है, स्त्रीलिंग हुआ। लेकिन अपवाद जो इकारांत, छोटी की बात हो रही है, जो अपवाद इकारांत जो आपके पुल्लिंग है, कपि हुआ, कवि हुआ, रवि हुआ, इस तरह से कई हैं। बड़ी इकारांत प्रायः स्त्रीलिंग होती है, लेकिन देखिए रोटी, चाची, लाठी, कुर्सी, चिट्ठी, धोती, यह सब क्या आ रहा है? ये लास्ट में देखिए क्या आ रही है, इसमें ई आ रहा है, देख रहे हैं ना, बड़ी ई आ रहा है। देखिए आप, मैंने क्या कहा, साधारण बच्चे ही पढ़ेंगे, जिनको दिक्कत आती है उसी के लिए वरदान है वीडियो। देखिए ये सब क्या है, जिसके अंत में ई आ गया वो क्या है, स्त्रीलिंग है। अपवाद यानी कि बड़ी आते हुए भी वो पुल्लिंग हो जा रहा है। देखिए हाथी हुआ, दही हुआ, पानी हुआ और घी, ये परीक्षा में पूछता है, याद रखिएगा, इच्छा करे तो नोट कर लीजिए। दही और पानी क्या है, दही और पानी ये पुल्लिंग होता है। दही क्या होता है, पुल्लिंग होता है। यह भी बताया जाएगा कि पानी कैसे उभयलिंग में आएगा। यानी पुल्लिंग शब्दों की पहचान, यानी पुल्लिंग कौन कौन होता है जानने, कैसे पहचानेंगे कि वो स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है। तो हिंदी के वर्णमाला क ख ग घ अंग च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ जानते हैं ना, अ आ ई सब। तो ये वर्णमाला जो होते हैं वो क्या होते हैं, सभी होते हैं क्या, पुल्लिंग। वर्णमाला के सभी जो वर्ण है वो पुल्लिंग होंगे, लेकिन ये इसको छोड़कर ई, ई और री बताया मैंने ना, जिन शब्दों के अंत में ई आए वो क्या स्त्रीलिंग होगा। तो ये ई ई पूछा हुआ परीक्षा में, छोटी बड़ी ये स्त्रीलिंग होगा, बाकी सब वर्ण जो होते हैं वो पुल्लिंग होते हैं। अनाजों के नाम जैसे कि गेहूं, चावल, ये सब क्या होंगे, ये पुल्लिंग होंगे। अपवाद क्या है, जो स्त्रीलिंग है अनाज, अरहर, मूंग, ज्वार, खेसारी। <clears throat> दिनों के नाम, महीनों के नाम पुल्लिंग होंगे। दिनों के नाम और महीना जो हिंदू कैलेंडर के अनुसार है, चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, ये सब पुल्लिंग होंगे। दिन के नाम सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ये सब पुल्लिंग होंगे। ये ग्रहों के नाम क्या होते हैं, पुल्लिंग होते हैं, जैसे कि बृहस्पति, शुक्र, शनि, मंगल, बृहस्पति। लेकिन अपवाद ग्रह जो स्त्रीलिंग है वह अपनी पृथ्वी है। देखेंगे देशों के नाम भारत, जापान, चीन, भूटान, ये सब क्या होंगे, ये सब पुल्लिंग होंगे। देखेंगे पर्वत समुद्रों के नाम पुल्लिंग होंगे, जैसे विंध्याचल, अरावली, हिंद महासागर, और ये सब क्या है, पुल्लिंग है। पेड़ों के नाम क्या होते हैं, पुल्लिंग। आम, सागौन, अगौन सब पुल्लिंग होंगे, लेकिन अपवाद नीम और इमली जो पेड़ स्त्रीलिंग है। <coughs> द्रव्य पदार्थों के नाम पुल्लिंग होते हैं, लेकिन अपवाद मिट्टी और चांदी, ये स्त्रीलिंग है। अकारांत तत्सम संज्ञा, यानी जिन शब्दों के अंत में अ आए और वह तत्सम हो तो वो क्या होगा? वो पुल्लिंग होगा, जैसे धन, जल, फल इत्यादि। हिंदी के आकारांत संज्ञा पुल्लिंग होता है, जैसे छाता, बाजा, गुस्सा, चमड़ा। ये लास्ट में क्या आ रहा है? ये क्या आ रहा है? आ रहा है, लेकिन ये किसका है? ये आकारांत हिंदी का है, न कि संस्कृत का। संस्कृत का अगर आकारांत हुआ तो स्त्रीलिंग हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, अगर संस्कृत का ये आकारांत हो गया तो क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग हो जाएगा। पहचान का नियम है, स्त्रीलिंग की पहचान कैसे करेंगे? नदियों के नाम जो होते हैं वो स्त्रीलिंग होंगे। ध्यान से सुनेंगे, नदियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, गंगा, यमुना, सरस्वती, गोदावरी, कावेरी। लेकिन अपवाद नदी जो पुल्लिंग है, सिंधु, सोन और ब्रह्मपुत्र, ये नदियां पुल्लिंग हैं। अगला देखेंगे तिथियों के नाम, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, ये सब क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। भाषाओं के नाम पंजाबी, मराठी, गुजराती, ये सब क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। ये भाषाओं के नाम। लिपियों के नाम क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। देवनागरी, फिर आपका गुरमुखी, ये जितना है लिपि सब स्त्रीलिंग होंगी। ये झील के नाम स्त्रीलिंग होंगे, जैसे कि बुलर झील, डल झील, सुपेरियर झील, सब क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। खाड़ियों के नाम बंगाल की खाड़ी, हडसन की खाड़ी, मैक्सिको की खाड़ी, ये सब क्या होगा? स्त्रीलिंग होगा। पहाड़ियों के नाम विंध्याचल, सतपुड़ा, अरावली जो भी है, ये सब क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। आई, आहट, आवट, ईका, ईमा, ईया, ई, यानी अंत में ये शब्द आ जाए। जैसे देखिएगा ये पढ़ाई, पढ़ाई है ना, ये सब क्या हो गया? ये सब स्त्रीलिंग है। ये देखिए आहट में देखिए घबराहट है ना, घबराहट क्या हुआ? स्त्रीलिंग है। फिर आवट यानी लिख दिया हमने मिलावट, ये क्या हो गया? स्त्रीलिंग हो गया। ये नायिका हमने ईका से क्या कर दिया? नायिका, स्त्रीलिंग हो गया। ईमा है, ईमा से बना दीजिए लालिमा, यानी जिन शब्दों के अंत में ये आ रहा है, यानी कि आई, या, हट, आवट, आवट, ईका, ईमा, यह सब क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। ईया, जैसे ईया हुआ, ई हुआ, जैसे कि लिख दिया हमने लड़की, ये क्या हुआ? स्त्रीलिंग हुआ। तो ये आपका लिंग टॉपिक का पहला वीडियो है, ध्यान से देखिएगा। लिंग टॉपिक का ये पहला वीडियो, लिंग टॉपिक का पहला वीडियो आ, आपके समक्ष है, है ना। और ये दूसरा वीडियो पड़ेगा अभी दोपहर बाद या तीन से चार बजे के बीच। और एक तीसरा वीडियो यानी उसमें बताया जाएगा कि ये पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के नियम बताऊंगा। स्त्रीलिंग के नियम उसमें बताया जाएगा कि कैसे पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग बनाते हैं और कौन-कौन शब्द स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों में आएंगे। यानी तीसरा तीन वीडियो में यह आपका पहला वीडियो आ गया आपके सामने, और इंतजार कीजिए शाम तक दूसरा वीडियो अपलोड करूंगा। मौसम थोड़ा खराब है, इस कारण से कंटिन्यू मैं वर्क नहीं कर रहा पा रहा हूं अपने चैनल पर, क्योंकि बिजली की समस्या आ रही है। तो आप इसे पसंद करें और जो भी परीक्षार्थी हैं जो कम समय में सीधा जानना चाहते हैं, नो बकवास, केवल झकास परीक्षा के लिए, वो इस चैनल को अवश्य देखें, कंटिन्यू लगे रहे और प्रैक्टिस सेट से हल करें, तब देखें लड़ता है क्वेश्चन या नहीं लड़ता है। अगला वीडियो बहुत बहुत जल्द मिल रहा है आप लोग को। इजाजत है सबको, नमस्ते, जय हिंद।